चिली के कोल माइन में 33 व्यक्ति फसे रहे 69 दिनों तक ये घटना है 5 अगस्त 2010 की इसी दिन से इन सभी व्यक्ति का सबसे बुरे दिन का होता है सुरुआत मैं बात कर रहा हूँ सैटियागो से लगबग 800 किलो मेटर उत्तर में इस्ठित कोल माइन के बारे में धरती के काफी गहराई में फसे हुए व्यक्ति में से कितने व्यक्ति आखिर जीवित बचे गहरी भूगत कुपाओं में भस गये थे और संचार के लिए भी साधन के तरह स अलग-अलग हो गए थे फसे हुए व्यक्ति के साथ संपर्ण करने में दिल लग गए लेकिन उनसे संपर्ण लगभग 17 दिन बाद हो पाया वाइस अगस्त 2010 को रेसकी ट्यूम ने एक छोटे से होल के माद्धन से व्यक्ति के साथ संपर्ण अस्थापित किया आखिर ये सब कैसे जीबित बच पाएंगे फिर भी यहाँ पर आपात कालिन प्रबंधन की विवस्था की गई और तक्नीकी विशेशग्यों ने मिलकर एक सुरचित मार्ग बनाने के लिए योजना बनाई फजे हुए ब्यक्तियों को बचाने के लिए मिसेस ड्रेलिंग ओपरेशन शुरू किया गया जिसमें दुनिया पर के विशेशग्य सामिल हुए इस ओपरेशन के तहट 7 अक्टूबर 2010 को यानि की दो महीने दो दिन बाद जाकर एक ब्यक्ति बाहर निकलता है उस गहराई से य अभी 33 खनिकों का दो महीनों में 33 खनिकों यानि की 33 ब्यक्तियों का जान बचाने के लिए ग्यानिकों ने बहुत बड़ा इतिहास रच दिया था ये कोई आम बात नहीं था लगबग 70 दिनों में एक दिन कम 69 डिज लगबग लगे थे उन रेस्क्यू को उन ब्यक्ति को जाने के लिए यहां तक कि उनको किसी को भी पता नहीं था कि भू अस्खलन के बाद वहां पर उपस्थित व्यक्ति जीवित हैं उन ब्यक्तियों का आकड़ा लेकर उन ब्यक्तियों के नाम लिखे गए और ये बार उस ड्रिल मसीन के दौरा वहां पर सुरंग बनाई गई और वहां से उन ब्यक्ति के बारे में जानकारी लिया गया लेकिन वहां से पहले राउंड में कुछ नहीं मिला खुछ समय बाद वहां से आवा जाने लगी और वहां पर उपस्थित एक डौगी बहुते से भूगने लगा या घटना ना केवल खनिकों के सहसिक्ता और धायर की कहानी है बलकि वैस्विक सहयोग और तकनीकी उपलब्दियों का परतीक भी मारा जाता है इस सफल डेस्कू आपरेशन ने दुनिया भर के लोगों को या जिखाया कि कटिन परस्थितियों में भी उम्मीद और सामोहिक प्रियासों से कोई भी समस्या हल किया जा सकता है